Welcome in UniExams IAS। आज हम लोग <clears throat> पढ़ेंगे revision through previous year questions और किस सब्जेक्ट का, Environment का। Environment एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आज के टाइम पे एक धुरी बन चुका है सिलेक्शन की, और इस सब्जेक्ट को बहुत लोगों में क्लैरिटी ना होने की वजह से छोटे-छोटे सवाल गलत करते हैं। अभी आप देखेंगे ऐसे ऐसे सवाल हैं जिनका आपका कॉन्सेप्ट हिल जाएगा कि क्यों ऐसे कहा जाता है। जैसे कई बार हम सवाल सही कर लेते हैं लेकिन उस सवाल का रेशनेल क्या है, उसके पीछे तर्क क्या है, ये नहीं पता होता। तो हमें आज की क्लास में हम जो बात करेंगे उसके पीछे क्या तर्क है, क्या रेशनेल है, उस सब की बात करते हुए एक एक सवाल डिस्कस करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। पहली स्लाइड में आप देखिए इसके महत्व को। 2021 में Environment से पूरे पेपर के लगभग 20% सवाल आए। अब इन 20% सवालों में आप आराम से 15-16 सवाल तक सही कर सकते हैं, अगर मैं उन सवालों को छोड़ दूं जो जो फैक्चुअल हैं और जो कहां से आए हैं, करंट अफेयर्स से आए हैं, ठीक है, तब भी, भी आप इतना सही कर सकते हैं। चलते हैं अपने पहले सवाल पे, और इसमें केवल आप सवाल मत देखिएगा, जो मैं इसके साथ बोल रहा हूं कॉन्सेप्ट देखिएगा, इसके थ्रू अगर आप कर लेंगे Revision तो इस साल भी आपके कई सवाल डायरेक्टली यहां से आने वाले हैं, ठीक है। तो मेरा पहला सवाल है, हमारा पहला सवाल है कि which of the following are detritivorous. यहां पे आपको ये सवाल आया है चैप्टर फूड चेन से, ठीक है, फूड चेन चैप्टर से सवाल आया है ये, ठीक। फूड चेन वाले चैप्टर कौन सा है, फंक्शन ऑफ इकोसिस्टम या कंपोनेंट ऑफ इकोसिस्टम, ठीक है। तो इकोसिस्टम के जो दो कंपोनेंट होते हैं, इकोसिस्टम के दो कंपोनेंट हैं। फर्स्ट कंपोनेंट इज, कौन सा कंपोनेंट? फर्स्ट, फर्स्ट कंपोनेंट है बायोटिक या जैविक। सेकेंड कंपोनेंट है, या फैक्टर्स भी बोलते हैं इसको, सेकेंड कंपोनेंट है अबायोटिक, और इसी को क्या कहेंगे हिंदी में, अजैविक, ठीक है। अब जैविक कंपोनेंट में हमारे दो, दो पोर्शन है बेसिकली। एक पोर्शन है हमारा, <clears throat> फर्स्ट पोर्शन हमारा प्रोड्यूसर, जो उत्पादक जिन्हें कहा जाता है। दूसरा क्या है हमारा, दूसरा है हमारा कंज्यूमर, ठीक है। और तीसरा, इसी का तीसरा पोर्शन है हमारा प्रोड्यूसर, जो फूड उत्पादन करते हैं, कंज्यूमर जो दूसरे से फूड प्राप्त करते हैं, ठीक है, दूसरे को खाकर या दूसरे को पचाकर किसी तरह से। और इन्हीं दोनों का, जब इन दोनों की डेथ होती है तो इनका डिके और डिकम्पोजिशन किया जाता है, उनको क्या बोला जाता है, डिकम्पोजर, डिकम्पोजर या अपघटक। तो ये जो तीसरा पोर्शन है डिकम्पोजर या अपघटक यही ये है। ये अपघटक अब होते हैं, डिकम्पोजर होते हैं दो तरह के, नंबर एक और नंबर दो। नंबर एक डिकम्पोजर होता है, उसको कहा जाता है, हमारे डिकम्पोजर्स को क्या बोलते हैं, डिकम्पोजर मतलब कहां से शुरू किया इन्होंने, जब ये इनकी डेथ हुई, कंज्यूमर्स की या प्रोड्यूसर की डेथ हुई जब, तो डिकम्पोजर के पास गए और डिकम्पोजर ने इनको खाया। डिकम्पोजर दो तरह के होते हैं, एक तो खा के पचाएं, दूसरा इनके ऊपर इनके ऊपर उग के पचाएं, ठीक है। तो जो खा के पचाते हैं उनको बोला जाता है डेट्राइटिवोरस या डेट्रीवोर्स भी बोलते हैं कुछ लोग। डेट्राइटिवोरस या मृतोपभक्षी, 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 ठीक है। और दूसरे जो होते हैं ये क्या करते हैं, ये अपने पेट के अंदर इंटेस्टाइन में, आहार नाल के अंदर ले जाते हैं, फिर उसको खत्म करते हैं, ठीक। और दूसरे क्या होते हैं, सैप्रोफाइट्स, सैप्रोफाइट्स, इनको क्या कह सकते हैं आप, मृतोपजीवी भी कह सकते हैं, लेकिन आप सैप्रोफाइट्स याद करिए। इसमें आते हैं हमारे जीव जंतु, और इसमें क्या आते हैं हमारे, इसमें आते हैं हमारे क्या, इसमें आएंगे आ, हमारे बैक्टीरिया और कवक, फंगी। बैक्टीरिया मतलब जीवाणु और फंगी मतलब कवक, ये आते हैं। अब ये सवाल डेट्रीवोरस का है, ना कि सैप्रोफाइट्स का, ठीक है। तो डेट्रीवोरस मतलब जो खाए, अंदर ले जाए। आपको पता है अर्थवर्म अंदर ले जाता है, yes this is right. Jellyfish के बारे में कभी सुने हैं क्या आप? नहीं। जेली फिश, सी हॉर्स बेचारा ये कहां ले जाता है? सी हॉर्स को जब आप पढ़ते हैं कभी सुने हैं कि ये मृत चीजों को खाता है? नो। तो सी हॉर्स काट दीजिए आप। सी हॉर्स अगर काटा आपने तो देखिए चार किस किस ऑप्शन में है, चार इसमें है, चार इसमें है, चार इसमें है, ठीक है। तो ये तीनों कट गए, अब बचा केवल एक, मतलब एक तीन पांच। वुड लाइस भी अपने पेट के अंदर क्या करती है, अगर इस वुड में लग जाए क्या, दीमक, वुड लाइस मतलब दीमक, ये दीमक अगर लग गई तो इसको क्या करेगी, अपघटन कर डालेगी, ठीक, मृत पदार्थ का। तो जेली फिश आउट हो गया इसके आउट करने से केवल, ठीक है। अब मिली पॉड हमें नहीं आता था, फिर भी हमारा तीन बचा। मिली पॉड क्या होते हैं, सहस्त्रपादी इनको बोला जाता है, सहस्त्रपादी हिंदी में। और ये भी क्या करते हैं, हमारे डिकम्पोजर ही है एक तरह के, लेकिन कैसे हैं ये, डेट्राइटिवोर्स है, ना कि क्या सेप्रोफाइट्स, ठीक है। तो डेट्राइटिवोर्स जो पेट के अंदर ले जाकर पता है, जैसे गिद्ध, गिद्ध क्या है, वल्चर, वल्चर भी डेट्राइटिवोर्स है। इसके अलावा भी वल्चर जो है वो भी डेट्राइटिवोर्स है। तो फर्स्ट सवाल हुआ सही हमारा क्या, वन थ्री एंड फाइव। चलते हैं सेकंड क्वेश्चन की ओर। Second question, consider the following kinds of organisms. कुछ ऑर्गेनिजम्स दिए हैं, इनके बारे में कुछ कुछ पूछ रहा है, ठीक है। पहला है कोपेपॉड्स। कोपेपॉड्स कुछ और नहीं होते बल्कि एक क्रस्टेशियन का समूह है, कवक वाले जीव जो होते हैं क्रस्टेशियन, उनका क्रस्टेशियंस का एक समूह क्रस्टेशियन है एक तरह का, ठीक है, कोपेपॉड्स। दूसरा क्या है, दूसरा भैया साइनोबैक्टीरिया, ये एक्चुअली बैक्टीरिया ही है, बैक्टीरिया हैं जो क्या करते हैं, जो प्रोड्यूस करते हैं फोटोसिंथेसिस से, फोटोसिंथेसिस करते हैं, ठीक है। दूसरा अगला ऑप्शन दिया है डायटम्स और फोरामिनिफेरा। तो इसमें से पूछा है हमारा कि फूड चेन, जो ओशनिक फूड चेन है उसमें कौन प्रोड्यूसर्स कौन है, ठीक है। ये भी उसी के चैप्टर का आगे का सवाल है, उसमें जो मैंने प्रोड्यूसर की बात की थी, तो प्रोड्यूसर कौन है? प्रोड्यूसर मतलब जो स्वयं फोटोसिंथेसिस से अपना खाना बनाते हैं, ठीक है। तो कोपेपॉड जो क्रस्टेशियन है ये दूसरे पे डिपेंड होते हैं। मैं आपको बता दूं ये क्रस्टेशियन है, क्रस्टेशियन मतलब जिनके कवच होता है, जिनके शरीर में कवच होता है उन जीवों को क्रस्टेशियन कहा जाता है। और कोपेपॉड एक तरह के क्रस्टेशियंस है। फोरामिनिफेरा जो है ये भी एक तरह का जीव है जो अपना खाना खुद नहीं बनाता, ठीक है। तो ये भी एक समूह है और ये भी, दोनों आउट हो गए। अब बचा डायटम और साइनोबैक्टीरिया। मैंने क्या बताया, साइनोबैक्टीरिया क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस। अगर फोटोसिंथेसिस करेंगे तो वो क्या बनाएंगे, भोजन। अगर भोजन जो अपना बना लेता है उसको क्या कहते हैं, प्रोड्यूसर, नोन एज प्रोड्यूसर। तो ये हो गया प्रोड्यूसर। अब दूसरे पे डायटम। डायटम कुछ और नहीं है बल्कि एक तरह का शैवाल ही है, वो भी एक तरह का एल्गी है, शैवाल है, एल्गी, ठीक है, शैवाल और एल्गी। जो एल्गी होते हैं आप जानते हैं एल्गी क्या करते हैं, फोटोसिंथेसिस करते हैं। आपको ये बात जान के हैरानी होगी कि ये बहुत छोटे होते होते हैं, दिखते नहीं है, लेकिन ये कहाँ पाए जाते हैं, ओशनिक सेल्फ में, समुद्र में ओशनिक सेल्फ में पाए जाते हैं। ये दुनिया का सबसे ज्यादा कार्बन फिक्स करते हैं फोटोसिंथेसिस के द्वारा। तकरीबन 50% का कार्बन फिक्सेशन इन्हीं के द्वारा किया जाता है खाना बनाने की क्रिया में। आप जानते हैं फोटोसिंथेसिस में क्या करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड लेते हैं Environment से पेड़ पौधे और क्या बना देते हैं, कार्बोहाइड्रेट, ठीक है। तो ये जो है दुनिया का तकरीबन 50%। तो ये अगर फोटोसिंथेसिस करते हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को शोषित करते हैं, तो ये प्रोड्यूसर ही होंगे ऑब्वियसली। तो ये हो गया प्रोड्यूसर और ये हो गया प्रोड्यूसर। तो ऑप्शन क्या बचा इसमें, टू एंड थ्री ओनली, ठीक है। तो टू एंड थ्री इज राइट, ठीक है। तो अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट यही समझने वाला था डायटम्स का। डायटम्स हमेशा छोटे छोटे समुद्री शैवाल हैं जो बहुत छोटे छोटे होते हैं, सूक्ष्म होते हैं, ठीक है। और साइनोबैक्टीरिया भी बहुत सूक्ष्म होते हैं, अगर आप नंगी आंखों से देखेंगे तो ऐसे ना दिखते, लेकिन ये रहते हैं समूह में, ग्रुप में, इसलिए आप नंगी आंखों से भी इन्हें देख सकते हैं साइनोबैक्टीरिया को, ठीक है। तो ये हमारा सवाल हो गया। हम चलते हैं अगले सवाल की तरफ। अब यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट यही था प्रोड्यूसर वाला, प्रोड्यूसर हमेशा अपना खाना बनाते हैं। अगले सवाल में कह रहा है in the case of which of the following biochemical cycles the weathering of rock is main source of release of nutrient to enter the cycle. ये कह रहा है कि जो ये साइकिल दिए हैं, कैसे न्यूट्रिएंट साइकिल, मैं आपको बता दूं कि जो हमारे प्रकार होते हैं फंक्शंस ऑफ इकोसिस्टम जो होते हैं, फंक्शंस इकोसिस्टम के जो होते हैं, उनमें से एक फंक्शन है हमारा क्या, न्यूट्रिएंट साइकिल।
ये भी इसकी न्यूट्रिशन, न्यूट्रिएंट की साइकिलिंग करना या पोषक पदार्थों का चक्रण करना क्या कहलाता है, किसका काम है, फंक्शन है किसका, इकोसिस्टम का, ठीक है। तो ये उसी चैप्टर से सवाल आया है, इसमें पूछा गया है। अब न्यूट्रिएंट साइकिल दो तरह के होते हैं, एक साइकिल होता है गैसियस, जिसमें आप ले सकते हो नाइट्रोजन साइकिल और कार्बन साइकिल, ठीक है, कार्बन साइकिल, नाइट्रोजन और कार्बन को आप ले सकते हो गैस में, और न्यूट्रिएंट साइकिल में दूसरा क्या होता है, अवसादी या सेडिमेंट्री, सेडिमेंट्री या अवसादी साइकिल, इसमें आप लेते हो किसको, फास्फोरस और सल्फर को। अब देखो यहां पे पूछा है कि मेन सोर्स ऑफ रॉक कौन सा है, और दोनों साइकिल कायदे से अगर हमारे पास फास्फोरस साइकिल, तो ये इस ऑप्शन के हिसाब से अगर देखें हम, तो इसमें अगर मैं रॉक्स टर्म को फोकस करूं, रॉक्स टर्म पे फोकस करूं, तो मैं पाता हूं कि अब रॉक से तो ये नहीं आता, कार्बन साइकिल नहीं आता, नाइट्रोजन साइकिल नहीं आता, क्यों? क्योंकि वायुमंडल से, मेनली वायुमंडल से आता है। तो हमारे पास अब दो साइकिल बचे, दोनों है सेडिमेंट्री, लेकिन आपको पता है कि जो ये सल्फर साइकिल है ये दोनों में रहता है, रॉक्स में भी रहता है और गैस सी एस ओ टू के रूप में भी रहता है। तो अगर इन दोनों में चूज करना हो, अगर ये दोनों होते तब तो मैं दोनों मारता, लेकिन चूंकि इनमें से एक को ही चूज करना है ऑप्शन में, तो हमें यहाँ पे फास्फोरस साइकिल को लेना चाहिए, क्योंकि ये टोटली क्या है, ये टोटली है पूरी तरह से ये रॉक्स पे डिपेंडेंट है। और इवन बताऊं, इसमें से भी पृथ्वी के बनने के क्रम में कुछ कुछ रॉक्स एक कुछ है कंसंट्रेट हो गई। तो भारत इसका फास्फोरस का आयात करता है मोरक्को से, मोरक्को से भारत क्या करता है, आयात करता है, इंपोर्ट करता है अपने 50% से ऊपर फास्फोरेटिक सुपर उसका फॉस्फेटिक पाउडर का, सुपर फॉस्फेट का, और 50% से ऊपर ही किसका, फॉस, जो फॉस्फोरिक एसिड का। उससे क्या बनाता है भारत, फास्फोरस, जो सुपर फॉस्फेट हमारी बनती है खाद, उर्वरक, ठीक है, जो फर्टिलाइजर, उसे बनाता है। इवन मोरक्को ने कब्जा कर रखा है इन्हीं फॉस्फेटिक रॉक के, के लिए बगल वाले वेस्टर्न सहारा नाम के देश में। तो ये फास्फोरस रॉक्स बहुत ही कम कम जगह पे कंसंट्रेट है, इंडिया में भी है, यूपी में भी है, लेकिन बहुत कम मात्रा में है, ठीक है। तो मोरक्को से इंपोर्ट करते हैं हम मेनली फॉस्फेट रॉक्स, ठीक। तो पूरी तरह से जो फास्फोरस साइकिल है वही है पूरी तरह से सेडिमेंट्री या अवसादी जो रॉक से मिलता है, ठीक। अगले सवाल पे चलते हैं। हमारा अगला सवाल है सवाल नंबर चार, in nature which of the following is are most likely to be found surviving on a surface without soil. देखो अभी इस सवाल को आपने जैसे पढ़ा होगा या हमने जैसे पहले पढ़ा है उससे थोड़ा हट के है, ठीक है। वो कह रहा है most likely to be found, सबसे ज्यादा चांस है कि वो बिना सॉइल के फाउंड हो, ठीक है। तो मैं आपको बताऊं, ये सवाल हमारे इसी फंक्शन वाले चैप्टर से आया है, फंक्शंस ऑफ इकोसिस्टम के। उसमें से उसका एक और फंक्शन है पीछे वाले फंक्शन को छोड़कर, क्या, इकोलॉजिकल सक्सेशन, इकोलॉजिकल सक्सेशन और ये भी एक फंक्शन है, ठीक है। एक न्यूट्रिएंट साइकिल फंक्शन था, एक इकोलॉजिकल सक्सेशन भी फंक्शन है। इसी को क्या कहते हैं? पारिस्थितिकी अनुक्रमण, अनुक्रमण, ठीक है, इसी को बोलते हैं पारिस्थितिकी अनुक्रमण। ये अनुक्रमण से सवाल है। इसमें क्या करते हैं, इसमें कह रहा है कि ये fern yes, mosses yes, lichen yes. जब अनुक्रमण होता है तो सबसे पहले कहां से शुरू होता है? पहले शुरू होता है हमारा, सबसे पहले बिगिनर कम्युनिटी आती है कुछ, ठीक है, उनको बोला जाता है पाइनर कम्युनिटी। जो जैसे मान लीजिए ज्वालामुखी फटा, ठीक है, ज्वालामुखी फटा और इससे निकला लावा, ठीक, अब ये लावा यहाँ पे फैल गया, यहाँ बन गई रॉक, कौन सी? इग्नियस रॉक, इग्नियस और कौन सी? आग्नेय चट्टान। अभी यहाँ मिट्टी नहीं बनी है, आग्नेय चट्टान है, बट चट्टान का जब इरोजन होगा तब मिट्टी बनेगी। और इरोजन कैसे होगा? इसके ऊपर कुछ कुछ प्लांट्स उगे, जीव जंतु आए, तो सबसे पहले क्या होता है, ये आते हैं मॉसेस, फर्न और मशरूम्स। मशरूम एक ऐसा प्राणी है जिसको जो इस, इससे उगने के लिए सॉइल की जरूरत नहीं है। In fact soil can't give nutrients to survive to survival for the mushroom. Soil के पास वो न्यूट्रिएंट ही नहीं है जो मशरूम में। ये कहाँ उगेगा? उड में उगेगा, सड़ा हुआ उड, कूड़े कचरे में उगेगा, इसको मिट्टी की जरूरत नहीं होती। First thing. Second thing, lichen इसमें सब एक ऑप्शन बनता है। ये भी अगर सक्सेशन पढ़ेंगे तो पहली बार ही होता है, लेकिन इन ऑप्शंस को अगर आप देखेंगे जैसे मशरूम को, तो मशरूम के साथ लाइकेन कहीं नहीं है, जबकि मशरूम एक ऐसी जीव है जो क्या उग सकता है, उसको मिट्टी न्यूट्रिएंट सप्लाई कर ही नहीं सकती, ठीक है। तो मैं बहुत जगह आपको इसका ऑप्शन मिलेगा टू एंड थ्री, बट इसमें राइट ऑप्शन है मॉस, फर्न और मशरूम। लाइकेन तो सॉइल में भी उग सकता है, आप पढ़िएगा इसको अगर आपको लग रहा हो कंफ्यूजन, तो मेरे हिसाब से ये होना चाहिए। हो सकता है UPSC ये भी दे, लेकिन मोस्ट प्रोबेबली मोस्ट प्रोबेबली यही सही होना चाहिए। मॉसेस में क्या होता है? मॉसेस का मतलब हो गया काई। सबसे पहले काई आती है और काई के पास क्या होते हैं? राइजॉइड्स। राइजॉइड्स मतलब समझिए आप, काई वगैरह में होते हैं राइजॉइड्स। राइजॉइड्स एक तरह से इनके शरीर में बाल नुमा आकृतियां हैं, हेयर लाइक, हेयर लाइक क्या है, छोटे छोटे निकले रहते हैं, तंतु टाइप, बहुत छोटे होते हैं, हेयर लाइक सब्सटेंसेस हैं। वो क्या करते हैं, ये जब हेयर लाइक प्रोजेक्शंस जो निकले रहते हैं वो इनकी बॉडी से निकले रहते हैं। अब यही सब्सटेंसेस इनको सर्वाइव कराते हैं। हालांकि ये हेयर लाइक सब्सटेंसेस के थ्रू चिपक जाते हैं रॉक में और वही रॉक से ये फिर उसको तोड़ना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले मॉसेज आते हैं और ये मॉसेज के बारे में आप जान लीजिए, काई के बारे में, ये एक तरह के ब्रायोफाइट होते हैं। ब्रायोफाइटा एक वर्ग है जीव जंतुओं का, ठीक है। तो ब्रायोफाइट होते हैं और ब्रायोफाइटा वर्ग में इनके अलावा दो और आते हैं, लिवर वोर्ट और हॉर्न वोर्ट। तो इसके अलावा लिवर वोर्ट और हॉर्न वोर्ट होते हैं जिनके राइजॉइड्स पाए जाते हैं। ये राइजॉइड्स जड़े नहीं है एक तरह से, क्यों? क्योंकि ये न्यूट्रिएंट सप्लाई नहीं कर सकते, स्यूडो रूट्स की तरह है ये, ठीक है। राइजॉइड्स हैं, इनकी सहायता से चिपक जाते हैं, लेकिन इनसे न्यूट्रिएंट सप्लाई नहीं होती, याद रखिएगा आगे के लिए भी, ठीक।
तो आपको इसमें मारना चाहिए मशरूम, फर्न। फर्न कहाँ उगते हैं? फर्न चट्टानों की दरारों में शुरुआती दौर में, ठीक है। फर्न भी कई तरह के होते हैं, आपने हो सकता है कोई बड़ा फर्न देखा हो तो आपको लगे कि नहीं आ, ये भी है, आ, ये तो सॉइल में उगा है, सॉइल में नहीं उगते ये भी। ये शुरुआती दौर में सक्सेशन में पाइनियर कमेटियां होती हैं, जो ये चारों हालांकि पाइनियर कमेटी है, लेकिन इस प्रश्न के हिसाब से बेस्ट आंसर है डी, ठीक है। चलो, तो सक्सेशन क्या होता है? पाइनियर कम्युनिटी से कहां तक? क्लाइमेक्स कम्युनिटी तक। तो शुरुआत होती है पाइनियर कम्युनिटी से, अग्रणी समुदाय से, और चरम समुदाय तक ये बढ़ के जाता है जब सारी वनस्पतियां खूब डेवलप हो जाती हैं, ठीक। अगला सवाल, हमारा अगला सवाल है व्हाट इज ब्लू कार्बन। देखिए ब्लू कार्बन कुछ और नहीं बल्कि जो सागरीय या जलीय पारिस्थितिकी तंत्र है उसके द्वारा जो कार्बन का अवशोषण या कार्बन सिंक तैयार किया जाता है उसी को बोलते हैं ब्लू कार्बन। तो carbon capture by ocean and coastal ecosystem, carbon sequester by forest no, and biomass ये नहीं है, carbon contained in petroleum and natural ये भी नहीं है blue carbon, carbon present in the atmosphere ये भी नहीं है ब्लू कार्बन। तो ब्लू कार्बन कहाँ होगा? जहां ओशंस का जो कार्बन कैप्चर है, आपको पता समुद्र में बहुत बड़ी मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड को कैप्चर किया गया है। कैप्चर करने का मतलब अवशोषित किया जाता है। जैसे मैंने पिछला उदाहरण बताया आपको कि डायटम जो होते हैं वो बहुत ज्यादा कार्बन को अवशोषित करते हैं, एक तरह के शैवाल है, सूक्ष्मदर्शी शैवाल है, बहुत छोटे छोटे शैवाल है, ठीक है। तो ये होगा पहला ऑप्शन सही होगा यहाँ पे, ब्लू मतलब वाटर से लीजिएगा और ब्लू इकोनॉमी से आप इसको सही कर सकते थे, बाकी ऑप्शंस कट जाते हैं। तो ये कुछ सवाल होते हैं, अगर नहीं भी आ रहा है ना तो ब्लू कार्बन, ब्लू इकोनॉमी आपको पता है जो सागरी जीवन से जल की आधारित इकोनॉमी जो होगी उसको ब्लू इकोनॉमी बोलते हैं। तो यहाँ पे हमारा ये ऑप्शन सही होगा वन, ठीक। अगले में चलते हैं, अगला सवाल, which of the following species that can establish a symbiotic relationship with other organism, ठीक है। ये कह रहा है कि वो कौन कौन सी स्पीसीज हैं जो सिम्बियोटिक मतलब समझते हैं सहजीवी संबंध में रहते हैं, सहजीवी मतलब सहजीवी संबंध होते हैं। दो दो तरह के संबंध होते हैं, एक होता है सहजीवी संबंध सिम्बियोसिस, ठीक है, और दूसरा क्या होता है हमारा, जिसको बोलते हैं हम लोग पॉजिटिव रिलेशनशिप, ठीक है, पॉजिटिव रिलेशनशिप। प्रजातियां जब मिलती है ना, या तो एक दूसरे को नुकसान पहुंचाती हैं या एक दूसरे को फायदा पहुंचाती हैं, या एक को नुकसान एक को फायदा, ठीक है, या दोनों को कुछ भी नहीं। तो जिसमें फायदा होता है एक को, कम से कम एक को फायदा हो रहा है और दूसरे को नुकसान नहीं हो रहा, तो इसको कहा जाता है सहजीवी संबंध, ठीक है। तो अब इसमें से पूछ रहा है कि कौन कौन से रहते हैं, ठीक। पहला है निडेरिया, निडेरिया, ठीक है, निडेरिया एक जीवों का समूह है, इसमें आते हैं कोरल वगैरह, कोरल, ठीक है, दूसरा है फंगी, कवक, ठीक है, तीसरा है प्रोटोजोआ, ठीक है, प्रोटोजोआ। तो अब ये कोरल जो होते हैं, आपको पता है कोरल किसके साथ रहते हैं? कोरल हमेशा सहजीवी संबंध में रहते हैं और उसका क्या नाम है, वो एक तरह का बैक्टीरिया है, क्या नाम है उसका? उसका नाम है जुजैनथैली, जुजैनथैली, ठीक है, जुजैनथैली के साथ ये हमेशा कैसे रहते हैं? सहजीवी संबंध में। इन दोनों को फायदा है, तो ये इसको बोलते हैं कमेंसलिज्म, ठीक है, सहजीवी संबंध में भी सहभोजिता बोलते हैं इसको, कमेंसलिज्म, ठीक। और फंगी, फंगी जब दूसरों के साथ रहता है इसको बोला जाता है माइकोराइजिया, माइकोरेजिया, ठीक है, माइकोरेजिया। माइकोरेजिया में क्या है, माइको मतलब फंगी, माइको कहीं लगा है उसका मतलब कवक ही होता है। तो ये भी कैसे रहता है, आप लाइकेन का उदाहरण लीजिए, लाइकेन क्या है, लाइकेन कवक और शैवाल का, एल्गी और फंगी का मिला हुआ रूप है। वहां पे कवक क्या होता है, फोटोसिंथेसिस करके खाना बनाता है, और फंगी क्या करता है, नीचे से न्यूट्रिएंट सप्लाई करवाता है, ठीक। तो ये माइकोराइजिया, ये भी सहजीवी संबंध में दोनों को फायदा है, ठीक। तीसरा है प्रोटोजोआ। प्रोटोजोआ भी क्या रहते हैं, बहुत से प्रोटोजोआ हैं जो दूसरे जीवों के साथ इसमें रहते हैं। तो इसमें क्या सवाल रहना चाहिए हमारा, तीनों सही होने चाहिए। प्रोटोजोआ भी सहजीवी संबंध में रहते हैं। तो यहाँ पे दो रिलेशन थी, पॉजिटिव, तो ये पॉजिटिव का है सहजीवी, इसी तरह निगेटिव होती है, मतलब कम से कम एक को नुकसान पहुंचे, हो सकता है दूसरे को फायदा हो ना हो, लेकिन एक को नुकसान पहुंचे, ठीक है। उसी तरह का एक लक्षण होता है एलीलोपैथी, जो निगेटिव इंटरेक्शन में शामिल किया जाता है, जो मेंस में भी आ चुका है, प्री में भी आ सकता है, ठीक है। तो आपको ये वाले सवाल बहुत कठिन नहीं है। हमारी दो तरह की रिलेशन होती है, पॉजिटिव और निगेटिव। पॉजिटिव को वही हम सिम्बियोटिक कहते हैं। सिम्बियोटिक रिलेशन मतलब होता है एक दूसरे पे डिपेंडेंट रहे और एक को कम से कम फायदा और दूसरे को नुकसान ना हो। ये उसी के उदाहरण है। अगले सवाल में लीफ लिटर डिकम्पोज, देखिए एक सवाल क्या कह रहा है, leaf litter decomposes faster than in any other biome and as a result the soil surface is often almost bare. Apart from trees, the vegetation is largely composed of plant forms that reach up into the canopy vicariously by climbing the trees or growing as epiphytes rooted on the upper branches of trees. This is the most likely description. इसने कुछ बायोम के बारे में एक बात बताई है। कह रहा है कि ये जो चार बायोम है इनमें से कौन सा बायोम है जहां पर पत्तियां गिरती हैं और बहुत जल्दी उनका डिकम्पोजिशन हो और डिकम्पोजिशन होके बह जाती है। मतलब जो रॉक्स है वहां पे, जो नीचे सॉइल है, वो हमेशा क्या होती है, बेयर। बेयर मतलब नंगी चट्टानें। क्यों? क्योंकि बारिश हो जाता है और वो बहा ले जाता है, ठीक है, पत्तियां खूब। फिर उसके बाद क्या कह रहा है, soil surface is often bare, ठीक, खुली हुई होती है। क्यों? क्योंकि बारिश की वजह से, ठीक, लीचिंग बहुत होती है। दूसरा अपार्ट फ्रॉम ट्रीज, ठीक है, कह रहा है अगर पेड़ तो है वहां पे, उनके अलावा कुछ ऐसे पेड़ पाए जाते हैं, जैसे सपोज करिए पेड़ है, इनके अलावा कुछ ऐसे पेड़ उग रहे हैं यहाँ पे, सपोज करिए ऐसे कि यहाँ पे ये उगे या यहाँ पे इनकी इनकी डरारों डंगालों में उड़े, इनकी टहनियों में उगे, और ये कहाँ पहुंच गए, यहाँ से उग के पहुंच गए ऐसे ऊपर। क्यों? क्योंकि यहाँ सन है, नीचे सनलाइट नहीं जा पाती। कहाँ नहीं जा पाएगी? अमेजन रेन फॉरेस्ट अर्थात ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट ऐसा है जहां पे इतने ज्यादा फॉरेस्ट होते हैं कि नीचे लाइट ही नहीं जा पाती। तो कुछ इपीफाइट्स बोला जाता है इन पौधों को, जो पौधे दूसरे के सहारे ऊपर चढ़ाते हैं। किस लिए? सनलाइट के लिए ऊपर आ जाते हैं, ठीक। या तो इसकी टहनियों में उगते हैं या इसके तने वने पे उगते हैं, ठीक। अब ये उग के ऊपर पहुंच गए, तो ये पूछ रहा है कहाँ पे ऐसा होगा, तो आप जानते हैं कि ऐसा होगा हमेशा जहां पे बहुत ज्यादा फॉरेस्ट हो और वो अंधेरा नीचे रहता हो, ठीक, और वो बारिश बहुत ज्यादा होती हो, तो कॉनिफेरस हो नहीं सकता, ड्राई डेसिडुअस भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि यहाँ उतनी बारिश नहीं होती, डिकम्पोजिशन धीमा है। मैंग्रोव भी नहीं हो सकता, यहाँ पे है ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट। उष्णकटिबंधीय वर्षावन बायोम की विशेषता है कि वहां पर इपीफाइट्स पाए जाते हैं, इपीफाइट। ये हम लोग आराम से पढ़ते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। बायोम चैप्टर में मैं अच्छे से पढ़ाता हूँ ये सब चीजें, तो यहाँ पे बोलते हैं इनको इपीफाइट्स। और इसके अलावा भी एक विशेषता होती है कि यहाँ पे बारिश बहुत ज्यादा होती है, तो लीचिंग की वजह से यहाँ पे न्यूट्रिशन नहीं बचता है मिट्टी में। इस बायोम की मिट्टी में न्यूट्रिएंट्स या पोषक तत्व तो नहीं बचते, बह जाते। दूसरी चीज और एक खासियत है, यहाँ पे ऐसे पेड़, सपोज करो यहाँ पे फिर भी कोई पेड़ उग जाए, अब ना इसको लाइट मिल रही है, ना इसको क्या मिल रहा है, न्यूट्रिएंट्स मिल रहा है, क्योंकि न्यूट्रिएंट्स है ही नहीं है। अगर न्यूट्रिएंट्स है ही नहीं और लाइट मिल रही है इसको, नहीं मिल रही है, तो ये कहाँ से खाएगा पिएगा? तो ये क्या करते हैं, ये खाते हैं ऐसे जीव जंतुओं को। तो यहाँ कौन से पेड़ पौधे पाए जाते हैं? यहाँ पे कीट भक्षी पेड़ पौधे भी पाए जाते हैं, कीट भक्षी पौधे भी पाए जाते हैं, और इनको बोला जाता है इंसेक्टिवोर्स प्लांट। इनका ही एक उदाहरण है पिचर प्लांट, ठीक है। तो वो बायोम जहां पे न्यूट्रिएंट्स सॉइल में नहीं होगा तो मजबूरी में उसको क्या करना पड़ेगा, वहां के अगर छोटे पौधे पौधे उग भी आए तो जमीन में, तो उनको ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में क्या कहा जाएगा, कीट भक्षी प्लांट। ये भी सवाल हो गया आपका, ठीक है। इस बायोम को अच्छे से पढ़िएगा। अगला सवाल, which of the following is filter feeder. सबसे पहले ये समझ लीजिए फिल्टर फीडर क्या होता है। फिल्टर फीडर का मतलब ये होता है कि ऐसे जीव जंतु जो बल्क में कुछ खा ले। सपोज करो कोई जीव है जो मटेरियल को खा लेता है, मान लीजिए कोई बतख है, कोई डक है, ठीक है, या इसके अलावा कोई फ्लेमिंगो है, फ्लेमिंगो, फ्लेमिंगो ने क्या किया, कीचड़ सहित, कीचड़ वीचड़ सब है, दलदल है खूब, उससे उसमें उसको कुछ भोजन दिखा, उसने वो खा लिया, लेकिन उसकी चोंच ऐसे बनी है, बीक ऐसे डिजाइन की गई उसकी बीक, कि उससे केवल खाना ही अंदर जाएगा और बाकी चीजें बाहर हो जाएगी। इसी तरह डक के साथ भी होता है। तो डक भी क्या है, फिल्टर फीडर है, फ्लेमिंगो भी फिल्टर फीडर है। इसी की मतलब बल्क में कुछ भी ये खा लेंगे रॉ, और उसके बाद भोजन भोजन अंदर जाएगा और जो भी खराब पदार्थ है जो इनको नहीं लेना, अनडिजायरेबल सब्सटेंस है, वो बाहर निकल जाएगा, ठीक है, अपने आप चोंच से ही। तो ये भी होती है। एक होती है शार्क वेल, शार्क वेल भी होती है जो, वो भी एक तरह की फिल्टर फीडर है, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में क्या दिया है, कैटफिश नहीं, कैटफिश एक ऐसी फिश है जिसके आगे क्या निकले रहते हैं, टेंटेकल्स कुछ, और इन टेंटेकल की सहायता से वो शिकार को अपनी आतर हिला हिला के आगे लाती है और उसको खा लेती है, ठीक है। तो ये है नहीं ऐसी, ये अलग से चूज करके शिकार को खाती है। ऑक्टोपस भी ऐसा नहीं है, ऑयस्टर जो है वो फिल्टर फीडर है, ठीक है। और पेलिकन भी ऐसी नहीं, इसकी चोंच ऐसी नहीं होती। फ्लेमिंगो की चोंच जरूर होती है लेकिन पेलिकन की नहीं होती, ठीक है। तो ये इसको बोलते हैं फिल्टर फीडर। तो सबसे पहले फिल्टर फीडर क्या है, मतलब बल्क में खा लो, कीचड़ वीचड़ निकाल दो और बाकी जो भोजन भोजन है उसको खा लो, ठीक। अब आगे आइए, with reference to the furnace oil consider the following statement. कह रहा है फर्नेस ऑयल के संबंध में निम्न कथनों पर विचार। फर्नेस ऑयल क्या होता है, भट्टी से निकला हुआ तेल, ठीक है। तो ये क्या कह रहा है, it is a product of oil refinery, बिल्कुल सही है, ठीक। Some industries use to it generate power, ये भी सही है कि क्या होता है जो फर्नेस ऑयल निकलता है भट्टियों से रिफाइनरीज में, उसका भी यूज पावर जनरेशन में किया जाता है, ठीक है। और it uses cause sulphur emission. अब ये देखिए आप, अगर पेट्रोलियम से हो रहा है और निकल रहा है फर्नेस ऑयल, तो उसमें पेट्रोलियम में अगर सल्फर है तो इसमें भी सल्फर होगा, तो इसमें बहुत सोचने वाली बात थोड़ी ना है, ये भी सही होगा। इसमें तीनों ऑप्शन सही है, ठीक है। पूरे आपको करेक्ट ऑप्शन बताने थे, इसमें तीनों ऑप्शन लॉजिक वाला सवाल था, सी साइड का सवाल, ठीक। इसके बाद अब पूछ रहा है, कह रहा है bisphenol A BPA a cause of concern. कह रहा है बिस्फेनॉल ए जो है वो एक चिंता का विषय है। क्या है ये? कह रहा है structure key component in the manufacturing of which of the following kind of plastic. कह रहा है कौन से टाइप के प्लास्टिक बनाने में बिस्फेनॉल ए का यूज किया जाता है, ठीक है। देखिए इसका सही जवाब है पॉलीकार्बोनेट। पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक्स जो होते हैं उनको बनाने में बिस्फेनॉल ए का यूज किया जाता है। अब समझ लीजिए पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक होते क्या हैं। पॉलीकार्बोनेट प्लास्टिक्स अर्थात वाटर बॉटल या फूड कंटेनर, ठीक है, वाटर कंटेनर, वाटर बॉटल जो आप खरीदते हैं, फूड कंटेनर प्लास्टिक के जो होंगे, ठीक है, इन सब में इसका यूज किस लिए किया जाता है? इसका यूज उनको क्या करने के लिए किया जाता है? टाइट बनाने के लिए, कठोर बनाने के लिए, कठोरता प्रदान करने के लिए किया जाता है, ठीक है, कि वो टाइट बने रहे, सीधे बने रहे, ठीक, कठोरता प्रदान करने के लिए किसका यूज किया जाता है? बीपीए का। अब ये बीपीए नुकसान कैसे पहुंचाता है? माना जाता है कि अगर हम किसी किसी बॉटल में, पानी की किसी बॉटल या किसी चीज की बॉटल है, बेवरेज है, उसका अगर आप डिश वॉशर में डाल दें या कि उसको आप गर्म पानी भर दें उसमें, या आप माइक्रोवेव ऑन में डाल दें, तो इस सब से क्या होगा, आपके भोजन में ये सिक्रेट कर जाएगा। बीपीए जो है, क्योंकि इसमें मिला हुआ है, ये आपके भोजन में आ जाएगा। अब भोजन में आने के बाद ये क्या करता है, भोजन में आएगा तो फूड चेन के थ्रू आदमी के अंदर आ जाएगा। तो सबसे ज्यादा ये बच्चों के प्रभाव डालता है, उनके मस्तिष्क के विकास को, ब्रेन को रोकता है, ऐसा माना जा रहा है कुछ लोगों ने। ब्रेन के विकास को, ब्रेन डेवलपमेंट को हैम्पर करता है, ठीक है। और ये एडल्ट्स में क्या करता है, एडल्ट्स में ये मधुमेह या डायबिटीज का खतरा बन, बन सकता है, ठीक है। एडल्ट्स में डायबिटीज का खतरा भी ये बन सकता है। तो डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, ये सब चीजें इससे प्रॉब्लम बनती है। कैसे क्यों बनती है, तो आपको क्या करना चाहिए। अब आपको अगर कोई बॉटल खरीदना है पानी की, तो उसमें देख लीजिए लिखा हो बीपीए फ्री, ऐसी बॉटल्स का यूज कर सकते हैं। हालांकि अभी रिसर्च ही फेज में है। एफडीए ने फूड, जो अमेरिका का फूड, हमारे एफएसआई की तरह फूड का जो कंट्रोलर है एफडीए, तो फूड एंड ड्रग एडमिनिस्ट्रेशन, उसने अभी इसको क्या माना है, सेफ माना है, लेकिन माना जा रहा है कि ये सेफ नहीं है। इसलिए आप लोग जब बॉटल यूज करिएगा तो बिस्फेनॉल ए मुक्त वाली बॉटल खरीदिएगा, उसमें लिखा रहता है, थोड़ी महंगी होगी, है ना, ऐसा नहीं कि जिम जा रहे हैं और गरम गरम पानी भी पी रहे हैं उसी बॉटल में भर भर के। तो प्लास्टिक की कोई भी चीज में आप गर्म पानी माइक्रोवेव या डिश वॉशर में मत रखिएगा, उसमें बीपीए हो सकता है। चलिए आगे वाले क्वेश्चन में चलते हैं। है triclosan. Triclosan considered harmful when exposed to high level for a long time is most likely present in which of the following। देखो ट्राइक्लोसान एक तरह का क्या है, ये है फंगिसाइड या आप इसको बैक्टीरिया साइड भी कह सकते हैं। बैक्टीरिया और फंगल इंफेक्शंस को रोकने के लिए इसका यूज किया जाता है, बैक्टीरियल एंड फंगल, ठीक है। ये तर, दोनों तरह के इंफेक्शंस को या कंटेमिनेशन को को रोकने के लिए इसका यूज किया जाता है, ठीक। अब इसका यूज कहाँ किया जाता है, इसके बात को समझिए। इसका यूज किया जाता है, इसको किसमें, कंज्यूमर प्रोडक्ट्स में ऐड कर दिया जाता है, ठीक है, जो बैक्टीरियल और फंगल उसके क्या होते हैं, कंटेमिनेशन को रोकते हैं, ठीक। अब मान लीजिए आपका आ, कोई दंत टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट है, टूथपेस्ट टूथपेस्ट है आपकी आ, कोई क्या हो जाए, फेस वॉश, फेस वॉश भी हो सकता है, और कुछ कॉस्मेटिक का, जैसे आ, कुछ कॉस्मेटिक प्रोडक्ट साबुन वगैरह में भी हो सकता है, कॉस्मेटिक्स वगैरह में भी हो सकता है, ठीक है। तो ये जो ट्राइक्लोसन नाम का पदार्थ है, ट्राइक्लोसन, ठीक है, ट्राइक्लोसन। तो अब यहाँ पे आपको क्या दिख रहा है, अगर इन सब चीजों में पाया जाता है तो ये कहाँ पे दिख रहा है, क्या ये है? ये नो, फूड प्रिजर्वेटिव नहीं है, बैक्टीरिया और फंगल कंटेमिनेशन तो होता है, लेकिन फूड प्रोडक्ट्स में ना होके ये कहाँ पे है, ये सब कहाँ पाए जाते हैं, टॉयलेट में। टॉयलेट में रखे होते हैं ना ये कॉस्मेटिक्स और फेस वॉश और टूथपेस्ट, तो इसको टॉयलेटरीज, इसका ऑप्शन सही होगा। फ्रूट के लिए भी नहीं यूज होता, प्लास्टिक कंटेनर्स में नहीं होता। प्लास्टिक कंटेनर में क्या होता है आपको, बीपीए होता है। यहाँ पे पिछला ही बताया मैंने, तो पिछला सवाल, दो सवाल इसने पीस लिए, बिस्फिनॉल ए और ट्राइक्लोसन, ये दोनों रिलेटेड सवाल थे एक तरह से, और वो उसका यूज होता है प्लास्टिक बनाने में, और इसका किसके लिए यूज होता है, बैक्टीरिया और फंगल इन्फेक्शंस को रोकने में। तो इसमें कहाँ डालोगे आप इसको, टॉयलेटरीज। टॉयलेटरीज मतलब टॉयलेट में जो सामान रखा जाता है। ठीक, अगला सवाल, consider the following, hedgehog, marmot, pangolin. कह रहा है हेजहॉग, हेजहॉग एक तरह का क्या है, रोडेंट है, रोडेंट, ठीक है, ठीक। मरमोट एक तरह की गिलहरी है, एक तरह की बड़ी गिलहरी है, बड़ी गिलहरी, ठीक है। और पेंगोलिन तो आप जानते हैं। तो कह रहा है कि इनके बारे में reduce the chance of being captured by predators, which of the above organism roll up and protects its their vulnerable parts. कह रहे हैं जैसे इनका मुंह जो होता है ये कमजोर होता है, तो ये क्या करते हैं अपनी बॉडी में इनमें क्या होता है, कुछ कठोर चीजें होती हैं, सल्क होते हैं, जिनका इस्तेमाल करके मान लीजिए इसे खाइए और एकदम से आया और पेंगोलिन से आपने इसको क्या कर दिया, मुड़ गए, अपने को बचा लिया, उसके ऊपर नहीं जा पा रहे। तो इसमें से गिलहरी क्या ऐसा कर सकती है क्या? गिलहरी तो पूरी कमजोर ही होती है, उसको ऊपर से मार देगा आदमी, नहीं कर सकती, तो ये ऑप्शन कट जाता है। हेजहॉग करता है ऐसा, बिल्कुल पेंगोलिन जैसा ही होता है, थोड़ा छोटा होता है और दूसरी तरह का होता है, इसको देखिएगा। और पेंगोलिन तो आप जानते ही है, करती है, ठीक है। इसको बोलते हैं चींटी खोर, चींटी खाती है, चींटी खोर भी बोलते हैं इसको हिंदी में, ठीक। तो इसमें हमारा ऑप्शन सही होगा one and three, one and three कहाँ है, डी में, ठीक। अब ये सब सवाल क्या होता है, अगर आप थो, थोड़ा सा दिमाग लगाएं और वहां पे जैसे पेंगोलिन किसी को पता है, ठीक है, सपोज करिए पेंगोलिन पता है, तो अब आपको तीसरा सही है ये पता है, ठीक। तो अब यहाँ पे ये कट गया और ये कट गया, ये बहुत बड़ी ट्रिक होती है कि आप फिफ्टी परसेंट कट गए, ठीक। अब आपके पास थ्री ओनली भी है और वन एंड थ्री भी है, तब आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यार टू टू यहाँ डाला था, ठीक है, लेकिन वन हो सकता है और ये भी हो सकता है, तो आप इसमें तुक्का मारते हैं। ऐसे सवालों में अगर नहीं आता है तो भी मारना चाहिए, फिफ्टी परसेंट चांस आपका सही होने का बनता है, ठीक है। तो मैंने मारा मान लीजिए वन एंड थ्री, हो सकता है आपका एक आध बार गलत भी हो जाए कभी, लेकिन उसकी कोई बहुत संकट नहीं होता। जब आप दस सवाल मारते हैं, दो तीन गलत भी हो जाते हैं तो कट ऑफ नाइन्टी टू जाता है, आपको पता है, इससे ऊपर नहीं जाता। तो ये सवाल यहां से सही होता है, ठीक। अगला, Why is there a concern about copper smelting plant? कह रहा है कॉपर का जो मेल्ट करने वाले प्लांट होते हैं, स्मेल्टिंग प्लांट होती हैं, जो इसकी भट्टियां होती हैं, उसके बारे में चिंताएं क्यों व्यक्त की जाती हैं? कह रहे हैं they are they may release lethal quantity of carbon monoxide into environment. अब देखो इस ऑप्शन पे विचार करें, कार्बन मोनोऑक्साइड, सबसे पहले तो इसमें कुछ टर्म यूज हुए, एक तो लीथल क्वांटिटी यूज हुआ है, ठीक है। आपको मालूम है अगर रिलीज किया जाए Environment में कार्बन मोनोऑक्साइड को ओपन Environment पे, तो वो जहर नहीं बचती क्योंकि बहुत जल्दी डिके हो जाती है। कार्बन मोनोऑक्साइड जहर केवल तब है जब बंद Environment में। आप जानते हैं अगर खिड़कियां खोल के आप भट्टी जलाते हैं, दरवाजा खोले रहते हैं, तो वहां पे कार्बन मोनोऑक्साइड नहीं भर पाती। लेकिन अगर आप कमरे के अंदर बंद करके रहते हैं, तो अगर मैं कहूं लीथल क्वांटिटी रिलीज करता है, लीथल मतलब मनुष्य को बहुत ज्यादा नुकसान पहुंचाने वाली, मार देने वाली, तो जब ये बहुत जल्दी विघटित हो जाएगी Environment में तो रिलीज करने के बावजूद इसमें कोई दिक्कत नहीं होगी। तो यहाँ लीथल क्वांटिटी से भी ये एक सवाल समझ में आ रहा है कि ये नहीं होगा, और कार्बन मोनोऑक्साइड दोनों एक साथ देने से लीथल क्वांटिटी कभी हो सकती है जब ये बंद Environment, जबकि यहाँ कह रहे हैं रिलीज करने की बात, तो ये ऑप्शन कट गया। अब ये ऑप्शन कटते ही आपके पास क्या बचा? देखो मैं आपको बताऊं, यहाँ पे UPSC के सवाल ज्यादातर एलिमिनेशन मेथड से ही होते हैं। एक ऑप्शन काट लीजिए, बाकी आपको बहुत जानने की जरूरत ही नहीं है। अगर आप थोड़ा भी जानते थे कार्बन मोनोऑक्साइड के बारे में, इसीलिए कार्बन मोनोऑक्साइड को वायु ग्रीन हाउस गैस नहीं माना गया। क्यों? क्योंकि बहुत जल्दी विघटित हो जाती है, ठीक है। तो अब यहां पे ये कट गया, ये कट गया और ये कट गया, बचा क्या? 2 एंड 3 ओनली। मैं बिना ऑप्शन पढ़े भी इस सवाल को लगा सकता था, केवल एक ऑप्शन की वजह से। देख लीजिए आप, ठीक है। तो the copper slag can use for leaching of some heavy metal into the environment. Yes, heavy metal होता है कॉपर खुद में। They may release sulphur dioxide. अरे यार सल्फर डाइऑक्साइड तो हर जगह यूज होता है, ठीक है, तो ये भी हो सकता है। तो अब आपका बिना पढ़े इन दोनों ऑप्शन को ना भी पढ़ते तो भी आप उसको लगा सकते थे कॉपर स्मेल्टिंग प्लांट्स में, क्योंकि स्मेल्टिंग करने के लिए आपको एनर्जी कोल से ही मिलेगी और वहां सल्फर डाइऑक्साइड होती है, ठीक है। तो आगे चलिए, अगला सवाल, अगला है how is permaculture farming different from conventional chemical farming. कह रहा है स्थायी कृषि जो है वो पारंपरिक केमिकल जो रासायनिक कृषि है उससे कैसे अलग है, ये कह रहा है। पहला ऑप्शन दे रहा है permaculture farming discourage monoculture practice but in conventional chemical farming monoculture practice are predominant. अब देखो एक चीज समझ लो यहाँ पे, पर्माकल्चर का मतलब होता है स्थायी कृषि, स्थायी परमानेंट, परमा मतलब परमानेंट, पर्माकल्चर ठीक है, स्थायी कृषि। परमा मतलब क्या हो गया आपका? परमानेंट कृषि, ठीक है। अब अगर कोई परमानेंट कृषि हो रही है, मतलब स्थायी तौर पे वो Environment के लिए ठीक चीज है, तो उसमें हर चीज कंसीडर की जाती है। क्या किया जाता है? सॉयल, फसलें, फसल चक्र, वहां की क्लाइमेट, ईच एंड एवरीथिंग, वहां की rainfall, each and every aspect of agriculture considered here, each and every aspect. तो अब जब ईच एंड एवरी एस्पेक्ट को कंसीडर करके आप खेती करेंगे तो आपको फायदा होगा। कैसे? क्योंकि आप वही चीजें उगाएंगे जो आपके सॉइल को नुकसान ना पहुंचाए, वही केमिकल का यूज नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि ये नुकसान पहुंचाता है सॉइल को। तो ये एक तरह की इंटीग्रेटेड फार्मिंग टेक्नोलॉजी है, इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम है एक तरह का, ठीक है, जिसमें सारे एस्पेक्ट को कंसीडर किया जाता है। फर्स्ट थिंग, तो अगर सारे एस्पेक्ट को कंसीडर करेंगे तो आप मोनोकल्चर नहीं करेंगे, क्या करेंगे? फसल चक्र करेंगे, क्योंकि वो सही है। जबकि जो आपका अभी चला आ रहा है कृषि, ठीक है, पारंपरिक केमिकल वाली कृषि, इसमें क्या करते हो आप? एक फसल उगाते हैं तो मोनोकल्चर को प्रमोट करती है। तो ये पहला सही। अब दूसरा, conventional chemical farming can cause increase in soil salinity. बिल्कुल सही बात है, अगर आप केमिकल बहुत ज्यादा यूज करोगे तो सॉइल सैलिनिटी बढ़ सकती है, but the occurrence of such phenomena is not observed in permaculture. मैंने क्या बताया आपको, पर्माकल्चर का मतलब ये परमानेंट एग्रीकल्चर, मतलब ये सस्टेनेबल। अगर सस्टेनेबल है तो हम उसमें अननेसेसरी यूज नहीं करेंगे इनका, हम वहां क्या करेंगे, नाइट्रोजन के लिए एक फसल लगा लेंगे, कौन सी? जो फली वाली फसलों वाली है, अरहर बो देंगे, मूंग बो देंगे, उड़द बो देंगे, जो नाइट्रोजन को फिक्स करती है, ठीक है। तो नो डाउट ये सैलिनिटी को नहीं बढ़ाएगा, ठीक है, तो ये भी सही है, ठीक है, ये बढ़ाएगा और ये नहीं बढ़ाएगा, ठीक, तो ये सही है। अब क्या करें, conventional chemical farming is easily possible in semi arid region. आप बताओ, केमिकल वेमिकल जिस कृषि में डाले जाते हैं उसको पानी की जरूरत होती है कि नहीं? खूब होती है जरूरत केमिकल्स वाली फसलों को। अब अगर पानी की ज्यादा जरूरत है तो सेमी एरिड रीजन में इजीली कैसे हो जाएगी? सेमी एरिड रीजन में वही इजीली हो सकता है जो वहां की चीजों को लेके चले। और आपको मैंने क्या बताया है, ये स्थायी कृषि है, वहां की हर चीज को कंसीडर करके चलती है, तो ये बेटर होगी, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन गलत हो। अब तीसरे को गलत करके भी आप देखिए तो ये रॉन्ग हो, ठीक है। One is right, two is right, ठीक है, वन टू यहां भी है। अब फोर को भी पढ़ना पड़ेगा, इस सवाल को लगाने के लिए फोर को भी पढ़ना पड़ेगा, ठीक। तो practice of mulching is very important in permaculture farming but not necessary conventional. Yes, mulching का मतलब क्या होता है? परत बना देना। सपोज करो कि आपका गेहूं है, गेहूं का पुआल बचा या धान का पुआल बचा, उसकी परत बना दी आपने, खेत के ऊपर डाल दी। मल्चिंग करने से आपने क्या बचा लिया? सॉयल का ह्यूमिडिटी बचा लिया आपने, ठीक है, बहुत ज्यादा ह्यूमिडिटी उसकी लॉस नहीं हुई, ठीक है। मल्चिंग करने से आपको खरपतवार भी कम उगते हैं, ये भी आपने बचा लिया। तो इसमें स्थायी कृषि में बिल्कुल जरूरी है, जबकि केमिकल वाली कृषि में क्या डालते हो खरपतवार से निपटने के लिए? आप केमिकल्स डालते हो, ठीक। तो ये भी सवाल, ये भी ऑप्शन सही है। अब यहाँ क्या सही हो गया? एक दो चार, आपको थोड़ा दिमाग लगाना था, रीजनिंग के सवाल टाइप्स हैं, अगर एक एक शब्द पे ध्यान देंगे तो आराम से आप कर जाएंगे। अगला दिन चलिए, in the context of India India's preparation for climate smart agriculture consider the following statement. Climate smart कृषि के बारे में बात की गई, इसमें कुछ स्टेटमेंट दिए जा रहे हैं, उन स्टेटमेंट को आप देख लीजिए। पहला स्टेटमेंट है the climate smart village approach in India is a part of project led by climate change agriculture and food security C CAFS. C CAFS एक संस्था है, एंड इंटरनेशनल रिसर्च प्रोग्राम। बिल्कुल सही बात है, ये एक इंटरनेशनल रिसर्च प्रोग्राम है जो किसका है, जो सी जी आई ए आर के दस प्रोग्राम है, उन दस प्रोग्राम में से दस प्रोग्राम में से एक प्रोग्राम है, ठीक है, ठीक। अब क्या कह रहा है, द प्रोजेक्ट काफ्स इज, ठीक, CAFS is carried out under consultative group on international agriculture research, ठीक है, हेडक्वार्टर्ड इन फ्रांस। इसका हेडक्वार्टर फ्रांस में कहाँ है, मॉन्टपिलियर में, मॉन्टपेलियर में इसका हेडक्वार्टर है फ्रांस में, मॉन्टपेलियर में, ठीक है, मॉन्टपेलियर, ठीक, मॉन्टेपेलियर, मॉन्टेपेलियर एक जगह है, पेरिस नहीं है ये, याद रखिएगा, कल को दे सकता है पेरिस, लेकिन इसका हेडक्वार्टर मॉन्टेपेलियर में है फ्रांस में, ये भी सही हो गया। अगला क्या रहता है, international crop research institute for semi arid tropics in India is one of the career research centre या आईजीसीआर रिसर्च सेंटर। बिल्कुल सही बात है, ये हैदराबाद में है, हैदराबाद में, और इसको एकमात्र इंडिया का यूएन संस्थान के तौर पे भी दर्जा दिया गया है, जबकि ये जो आईजीसीआईएआर है वो क्या है, आईजीसीआईआर एक पार्टनरशिप है, दुनिया के तमाम गवर्नमेंट्स और संस्थानों के बीच की दस संस्था संस्थानों के बीच की पार्टनरशिप है, दुनिया भर में अपने सेंटर बनाए हैं। तो हमारे हैदराबाद में जो इक्रीसेट है, जो अर्ध शुष्क एरिया में कृषि को उत्पादन को बात करता है, आप गूगल करके इसको देख सकते हैं, तो उसको ये भी इसी का सेंटर इस दस दस सेंटर में से एक सेंटर है, दस सेंटर में से एक सेंटर इंडिया में है, और इसको इंटरनेशनल यूएन सेंटर का दर्जा भारत सरकार द्वारा दिया गया है, जबकि ये यूएन बॉडी नहीं है, ये आईसीजेआर यूएन बॉडी नहीं है, ये अलग एक ग्रुप है जिसमें बहुत से रिसर्च समूह शामिल है, ठीक है। इसके बारे में आप और डिटेल जरूर पढ़िएगा। इसका हेडक्वार्टर कहाँ है, मॉन्टेपेलियर फ्रांस, और इसका कहाँ है इक्रीसेट का, हैदराबाद, ठीक है, इंडिया में। ये भी सवाल हो गया आपको, आप कैसे होगा, अब ये तीनों सही है अगर, तो आपका क्या हुआ हमारा one three one two three, ठीक है, डी ऑप्शन सही हो गया। अगला, with reference to the New York Declaration on Forest, which of the following statements are correct? It was first endorsed at the United Nations Climate Summit. Yes, climate summit 2014 में जो हुई थी यूएन की, उसमें इसको इंडोर्स किया गया था, स्वीकार किया गया था। अगला है, it endorse a global timeline to end the loss of forest. Yes, इसने क्या कहा कि हम फॉरेस्ट लॉस को 2020 तक कम करेंगे और 2030 तक समाप्त कर देंगे। तो एक टाइमलाइन हो गई कि नहीं है? ये एक टाइमलाइन हो गई, नो डाउट। अब कह रहे हैं it is endorsed by government, big companies, indigenous communities. Yes, इसको तकरीबन 50 सरकारों ने, 50 गवर्नमेंट्स ने, 50 कंपनीज ने, 50 प्लस सामाजिक संस्थाओं ने, मतलब लोगों ने, लोकल कम्युनिटीज ने, इन सब ने इसको स्वीकार किया। तो ये भी बात सही हो गई। चौथा, अब तीसरा ऑप्शन अभी छूटा हुआ है, इट्स लीगली बाइंडिंग। कभी सुने हैं कि इस तरह की कोई लीगली बाइंडिंग, अगर ऐसी कोई ट्रीटी होती तो आप करंट अफेयर्स में जरूर पढ़ते लीगली बाइंडिंग टाइप। तो ये लीगली बाइंडिंग नहीं है, ये रॉन्ग हो गया। ठीक है, अगला ऑप्शन है हमारा, ये सही हो गया। India was one of the signature in the inception. आप अगर देखिए, आप कभी भी बहुत बहुत महत्वपूर्ण संस्था होती जिस, जिस तरह का डिक्लेरेशन दिया गया है तो आप पढ़े होते, बहुत से लोगों ने पढ़ा ही नहीं था। तो ऐसे भी सवाल जब आए ना पढ़े हुए और बहुत मेहनत करके आप गए तो भी आप अंदाजा लगा लीजिएगा कि इंडिया अगर इतना इंपॉर्टेंट सिग्नेचरी होता तो जरूर होता। फिर इसने इंसेप्शन भी जोड़ दिया है, इंडिया इंसेप्शन तो क्या आज तक सिग्नेचरी नहीं है, ठीक है, तो ये भी नहीं है। तो आपका 3 और 5 गलत है, तो 1, 2 और 4 सही है, ऑप्शन ए विल राइट। ठीक है, चलो मैग्नेटाइट पार्टिकल्स के बारे में कहा गया है। मैग्नेट, मैग्नेटाइट क्या होता है? एक तरह के लौह पार्टिकल है, ठीक है। और सस, तो इसके लिए कहाँ कहाँ से आ सकता है, तो ये पूछा है कि पॉल्यूटेंट्स कहाँ कहाँ से इसका सोर्स हो सकता है Environment में आने का। तो इसका एक brake of motor vehicle, yes, ये one of the main source है। मोटर व्हीकल की ब्रेक लगाने से one of the main source है ये मैग्नेटाइट का, ठीक है। दूसरा engine of motor vehicle, engine से भी निकल सकता है, ठीक। Microwave stoves with in home, इनसे भी निकलता है, पावर प्लांट से भी निकलता है और टेलीफोन लाइन से भी निकलता है। तो ये है एक, ये सवाल बहुत उस तरह के नहीं होते कि बहुत ज़्यादा दिमाग लगाया जाए, हो सकता है ना आपको नहीं आ रहा है तो छोड़ दीजिए, लेकिन जब बहुत ऑप्शन होते हैं तो कभी-कभी एक ऑप्शन से ही मिल जाता है आंसर। इस सवाल में ऐसा नहीं है हालांकि, लेकिन बाकी सवालों में एक ऑप्शन से आंसर मिल जाता है। तो ये सवाल पढ़ा जरूर करिए जब आपके एग्जाम में आए। अगला, the common carbon metric supported by UNEP has been developed for, किस लिए कार्बन कॉमन कार्बन मैट्रिक बनाई गई? ये बात कह रहे हैं कि कॉमन कार्बन मैट्रिक किस लिए बनाई गई। देखो, कार्बन कॉमन मैट्रिक जो थी वो बनाई गई थी यूनाइटेड नेशंस एनवायरमेंटल प्रोग्राम द्वारा, ताकि क्या किया जा सके कि बिल्डिंग्स जो बनाई जाती हैं, बिल्डिंग्स बनाने में क्या लगता है, बिल्डिंग्स जितनी है दुनिया भर में, ये लगभग 40% क्या करती हैं, ऊर्जा का खर्च करती हैं और लगभग वन थर्ड क्या करती है, जीएचजी इमिशन करती है, ग्रीन हाउस गैस का इमिशन करती है। तो यूनेप ने कहा कि मैं एक मेट्रिक बना रहा हूं, एक तरह का पैमाना बना रहा हूं, इस मेट्रिक के हिसाब से आप बिल्डिंग के पूरे कार्यकाल में, बनाने से लेके कंस्ट्रक्शन से लेके उसके सर्वाइवल में, अगर आप इन इन चीजों का ध्यान रखेंगे, जैसे लाइटिंग का ध्यान रखें, है, जैसे हवा का ध्यान रखें तो एसी कम चलना पड़े, जैसे स्ट्रक्चर ऐसे बनाया जाए कि जैसे जिस जगह पे है तो हवाएं कैसे चलती हैं वहां पे, तो हवा अंदर बाहर होती रहे तो वेंटिलेशन बना रहे, तो एक मेट्रिक बनाइए ताकि आप ग्रीन हाउस गैसों से निपटा जा सके। अगर आप इसको फॉलो करेंगे तो बहुत ज्यादा आप ग्रीन हाउस गैस से निपट पाएंगे। तो ये क्या है, footprint of building operations around the world, ठीक है, कि बिल्डिंग्स की शुरुआत से लेकर अंत तक पूरा जो ऑपरेशंस हो रहे हैं उनके लिए इसको बनाए। अगला आर टू कोड, आर टू क्या है? देखो R two code, R two code of practice constitutes a tool available for promoting the adoption of, adoption of क्या कह रहे हैं, किसको स्वीकार करने के लिए आर टू कोड बनाया गया। तो सबसे पहले आर टू का फॉर्म, फुल फॉर्म समझ लीजिए। आर टू का मतलब है रिस्पॉन्सिबल रिसाइकलिंग। आर टू का मतलब है रिस्पॉन्सिबल रिसाइकलिंग, ठीक है, ये है आर टू का मतलब। तो क्या कह रहा है इसमें, आप ऑप्शन देख लीजिए, environmentally responsible particle in the electronics recycling industry, ecological management of waste land international importance under the Ramsar, sustainable practice in the cultivation of agriculture crops, degraded land, environmental impact assessment in the exploitation of natural resources. आप बताओ यहाँ पे रिसाइकलिंग टर्म कहाँ यूज हुआ है? केवल और केवल यहाँ। अगर आप इसका आर टू का रिसाइकलिंग कुछ भी फुल फॉर्म आप समझे होते तो आप इसी को मारते। ये सवाल भी लॉजिक और रीजनिंग का सवाल था, ना कि आपके नॉलेज का टेस्ट था। तो ये कोड बनाया सरकार ने, ये आर टू कोड किसके लिए, आ, कि रिसाइकलिंग कैसे की जाए इलेक्ट्रॉनिक्स वेस्ट की, ठीक है, इलेक्ट्रॉनिक इंडस्ट्री के लिए। अब अगला आखिरी और अगला सवाल, आखिरी सवाल है ये, खैर consider the following statement, the United Nations Capital Development Fund and Arbor Day Foundation have recently recognized Hyderabad as 2020 tree city. देखो अब इसमें पूरे फैक्ट पढ़िए, हैदराबाद एज 2020 ट्री सिटी ये राइट है, अबोर डे फाउंडेशन ने भी किया है, लेकिन यूएनएफडी ना करके एफएओ है यहाँ पे, फूड एंड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन ने किया है। तो पहला स्टेटमेंट इज रॉन्ग, ठीक है। अब कह रहा है Hyderabad was selected for recognition for a year following its commitment to grow and maintain the urban forest. देखो एक चीज और जान लो इसमें, इसमें एक चीज जानने वाली ये है कि ये जो दिया जाता है ट्री सिटी, तो ट्री सिटी का टार जो तमगा है एक साल के दिया जाता है, ट्री सिटी का तमगा एक साल के लिए दिया जाता है, वन ईयर, और हर साल इसको रिन्यू करना पड़ता है। तो हैदराबाद इंडिया में पहला सिटी था जिसको ये तमगा दिया गया। दूसरा सिटी बना हमारा बॉम्बे, बॉम्बे दूसरा सिटी बना या मुंबई जिसको ये तमगा मिला, और हैदराबाद ने अगले साल इसको रिटेन भी किया। दैट मीन्स हैदराबाद ने इसको रिटेन भी किया, दैट मीन्स क्या हुआ कि अभी दो सिटी है इंडिया में, दो सिटी हैं जिनको ट्री सिटी का तमगा दिया गया है। तो statement one is correct and two is not correct. ठीक है, तो ये वाला ऑप्शन आपका हो गया। आज के लिए आपके इतना ही, और अगला सवाल हमारा आ, फिर से हम मिलेंगे अगले दिन अगले कड़ी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू, शुभ रात्रि। और इसको रिवाइज जरूर करिए, जितने पॉइंट्स इसमें बोले गए हैं, प्रोड्यूसर कंज्यूमर क्या होते हैं, अगली बार फिर से सवाल यहीं से आएगा। Thank you so much.